पोस्टर जारी कर बीजेपी ने राहुल गांधी को बताया नए युग का रावण। भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी का एक पोस्टर जारी किया है, जिसमें उन्हें रावण की तरह दिखाया गया है। इसे लेकर कांग्रेस और बीजेपी के बीच जुबानी जंग तेज हो गई है। बीजेपी ने माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स, यानी पहले ट्विटर, इसका नाम था, अब एक्स हो गया है, उस पर फिल्मी स्टाइल में एक पोस्टर शेयर किया है। इसमें लिखा है, रावण कांग्रेस पार्टी का प्रोडक्शन और निर्देशक में दिखाया गया है जॉर्ज जोरस सोरस। निर्देशक जिसका बताया गया है जॉर्ज सोरस। अब नमस्कार, मैं धर्मेंद्र कुमार और आप News4Bihar देख रहे हैं। ट्वीट में बीजेपी ने Hungarian American businessman George Soros पर भी निशाना साधा है। पोस्टर में रावण के शक्ल में राहुल गांधी की तस्वीर शेयर करते हुए बीजेपी ने लिखा है कि नए युग का रावण, यह दुष्ट धर्म विरोधी और राम विरोधी है, इसका लक्ष्य भारत को नष्ट करना है। इस पर कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव जयराम रमेश ने पलटवार किया है। उन्होंने पलटवार में लिखा है कि बीजेपी की कोशिश राहुल के खिलाफ हिंसा को बढ़ावा देना है। उन्होंने एक्स पर लिखा, यानी ट्विटर पे लिखा है, बीजेपी के आधिकारिक हैंडल पर राहुल गांधी को रावण के रूप में पेश करने वाले नृशंसक नृशंस ग्राफिक का वास्तविक इरादा क्या है। इसका मकसद स्पष्ट रूप से एक कांग्रेस सांसद और बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष के खिलाफ हिंसा भड़काना और उकसाना है, जिनके पिता और दादी की हत्या भी उन लोगों ने कर दी गई थी, यानी उन लोगों के द्वारा कर दी गई थी जो भारत को विभाजित करना चाहते हैं। वही पीएम नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए जयराम रमेश ने कहा कि प्रधानमंत्री का हर दिन झूठ बोलकर मानसिक रूप से बीमार होने और नर्सिसिस्टिक डिसऑर्डर के से पीड़ित होने का सबूत देना है, लेकिन अपनी पार्टी से इस तरह से घृणा से भरे कंटेंट बनवाना न केवल पूरी तरह से अस्वीकार है, जबकि बेहद खतरनाक भी है। हम डरने वाले नहीं हैं। इस पर कड़ी प्रतिक्रिया देते हुए कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव जयराम रमेश ने पलटवार करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा है और उन्हें झूठ और अफवाह फैलाने वाले नेता करार दिया है। उन्होंने यह भी कहा कि यह प्रधानमंत्री हमेशा से झूठ और अफवाहों में जीता है। यह हमेशा झूठे आश्वासन देकर लोगों को ठगने का प्रयास करता है। खास करके हम बात करें तो कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव जयराम रमेश ने राहुल गांधी के इस पोस्टर को लेकर के काफी नाराजगी व्यक्त करते हुए बीजेपी के अन्य नेताओं पर भी निशाना साधते हुए जमकर बरस रहे थे। बहरहाल आपको यह खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें।